Hello friends, I am CA Jagriti Jain और आज हम डिस्कस करेंगे CA final first group का हमारी रिवीजन स्ट्रेटेजी क्या होगी, 80 डेज में हम थ्री रिविजन्स कैसे करेंगे। जी हाँ, थ्री रिविजन्स कैसे करेंगे ये आज का वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है। आ, मुझे एक स्टूडेंट चंदन भट्ट ने रिक्वेस्ट की थी कि रिवीजन का प्लान बताएँ, थ्री टाइम्स रिवीजन हम कैसे कर सकते हैं, तो आज हम वही करेंगे। तो लेट्स सी आप सबको अच्छा लगे। देखो, Revision Plan का हमारा टारगेट यही है कि हम थ्री रिवीजन इस टाइप से करें कि हमारा सारा कॉन्सेप्ट, हमारे आरटीपी, एमटीपी, पास्ट ईयर के क्वेश्चंस, हमारे स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस सब कवर हो जाए और मिनिमम हम एक या दो एग्जाम पेपर हाथ से सोल्व करें। ऑडिट में हमारा टारगेट ये रहेगा, ऑडिट और लॉ में, कि हम मिनिमम फाइव क्वेश्चंस डेली के, जब उनका पीरियड आएगा, जितना हमने डे एलोकेट किए हैं ऑडिट और लॉ के लिए, तो जो उन एलोकेटेड डे में आप फाइव या थ्री क्वेश्चंस रोज हाथ से सोल्व करें। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं। आई होप दिस प्लान आपको हेल्प करेगा।
फर्स्ट ग्रुप का 80 डेज़ का Revision Plan मैंने डेज़ एलोकेट किए हैं। आप उस डेज़ के अंदर अगर आपका कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो आप तीन रिवीजन आराम से कर सकते हैं। हमने थर्ड रिवीजन ऐसे रखा है जैसे कि आपको पूरा एग्ज़ाम दे रहे हैं, एग्ज़ाम के सिनेरियो में की तरह आ, सोचकर हमने थर्ड रिवीजन रखा है, ताकि आप जब लास्ट डे लास्ट डे जब आप रिवीजन करो तो आप इजीली चीज़ों को रिकॉल कर सको। तो जब हमारे फर्स्ट रिवीजन है उसमें हमें क्या क्या करना है, देखो एफ आर, एफ आर आपको कितने डेज़ में कंप्लीट करना है, आपको एफ आर कंप्लीट करना है ट्वेल्व डेज़ में। इसमें आपको कवर क्या क्या करने हैं, देखो सबसे पहले तो आपने जिस भी टीचर की क्लासेस ली है उसका मटेरियल आपको फटाफट से कंप्लीट करना है। उसके साथ आपको क्या करना है, आपको आईसीएआई के स्टडी मटेरियल क्वेश्चंस मैंडेटरी करने हैं, भले ही आपके टीचर ने उसको कर लिया हो कंप्लीट। अब आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, पहले आप आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस कर लें, फिर आपके आप टीचर को फॉलो करें। इससे क्या होगा ना, क्योंकि आपने अब क्या है कि एक बार तो आपका स्टडी मटेरियल यानी आपकी जो बुक्स है टीचर की वो अच्छे से रीड कर ली है, तो आपको क्वेश्चन देखते ही क्लिक हो जाएगा, हाँ इसका ये आंसर है, तो कुछ नया नहीं लगेगा। लेकिन जब आप स्टडी मटेरियल उठाओगे ना तो आपको एक तरीके से कॉन्फिडेंस आएगा कि आपने इंस्टीट्यूट की चीज़ें कंप्लीट कर ली। उसके बाद क्या आप क्या करेंगे, आप एबीसी एनालिसिस करेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एबीसी एनालिसिस के क्या होगा, आप जब सेकंड और थर्ड रिविजन करेंगे तो आप इजीली कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद आपको रिविजन स्टार्ट कहाँ से करना है, रिविजन स्टार्ट करना है हर सब्जेक्ट में जो भी अमेंडमेंट्स आए हैं, जो भी चेंजेस आए हैं, आपको वो करने हैं। फिर आप आपके जिस भी टीचर का मटेरियल है उससे आपकी स्टडी स्टार्ट कर सकते हैं। फिर आपको इसमें आरटीपी, एमटीपी जितना भी कुछ है ना सब आपको कवर कर लेना है। आरटीपी, एमटीपी में देखो फर्स्ट रिवीजन में ही सब कंप्लीट कर लेंगे, वापस हम नहीं देखेंगे, वापस ओनली वो क्वेश्चन हम देखेंगे जो आपने कैटेगरी का लगा रखी कि नहीं यार लास्ट डे पर आपको उसको रिवाइज करना पड़ेगा या फिर कोई कॉन्सेप्ट है जो आप क्लियर नहीं समझ पा रहे हो, ठीक है। लो में हमारी टेन डेज़ की रिवीजन स्ट्रेटेजी है, इसमें आप क्या करोगे, सबसे पहले लो में आप अमेंडमेंट्स देखोगे, उसके बाद आप क्या करोगे, आप किसी भी टीचर का रिविजन लेक्चर देखोगे। देखो जब आप रिविजन लेक्चर देखते हो ना तो लो में एक बार का रिविजन आपका कंप्लीट हो जाता है। मैं अर्पिता मैम के लेक्चर्स फॉलो करती थी। मैं क्या करती थी ना, जब भी मैं छोटे मोटे दूसरे काम कर रही होती थी, लाइक खाना खा रही होती थी या ब्रश वगैरह जो भी कर रही थी, तो मैं उस समय अर्पिता मैम के रिवीजन लेक्चर चलाती रहती, चला देती थी। तो क्या होता था कि एक तरीके से मेरी चीज़ें रिकॉल होती जाती थी और जब मैं वो रिवीजन लेक्चर फिर से देखती थी ना तो मैं वो रिवीजन लेक्चर स्पीड में कवर हो जाता था। अब आपको लो में क्या करना है, लो में आपको समरी बनानी है लिमिट्स की। लिमिट्स मतलब जितनी भी आपकी लिमिट्स है फिफ्टी लाख ट्वेंटी लाख, आप एक समरी नोट्स बना लो जिससे आप एग्जाम के बिफोर रीड कर सके और एग्जाम में कॉन्फिडेंस के साथ वो लिमिट कोट कर सके। इसका मैंने आ, कैसे एबीसी एनालिसिस करना है, कैसे लिमिट्स बनानी है, कैसे इसका आ, आपको आ, पूरा समरी बनाना है, एक आ, वीडियो पहले भी बनाया है तो आप उससे कंसिडर कर सकते हैं। फिर आपको एबीसी एनालिसिस देखो, क्वेश्चन और आंसर आपको देखने। मेरे एक स्टूडेंट का मुझे मैसेज आया, दीदी मैं आ, क्लियर नहीं कर पाया, फेल हो गया। एंड मैंने एक जो आईपीसी में तो मैंने अच्छा स्कोर किया था, लेकिन फाइनल में लो में सिर्फ मेरे ट्वेंटी फोर मार्क्स आए। मैंने उसकी कॉपी भी एनालाइज की, उसमें मुझे आइडिया हुआ कि उसे आंसर लिखना नहीं आ रहा है, उसे लो का पूरा नॉलेज है लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, वो क्या लिख रहा है, उसमें बहुत डिफरेंस है। तो आपके साथ वो चीज़ ना हो, इसलिए आपको क्वेश्चन किसी भी टीचर का कंपाइलर सोल्व करना है, उसमें भी आपको एबीसी एनालिसिस करना है, ताकि आप देखो फर्स्ट रिवीजन में तो आपको सारे क्वेश्चन करने हैं। एक क्वेश्चन आप मान लो हाथ से कर लो या फिर ऐसे ओरली देख लो, बी क्वेश्चन हाथ से करो या ओरली देख लो। सी क्वेश्चन कंपलसरी है कि आप ओरली ही देखो, क्योंकि यार कुछ कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं ना कि यार लगता है कि इसको मैं तो अपने को बिना आ, देखे भी हो जाएगा। देखो लो में आप हाथ से नहीं भी लिखे तो चलेगा, बस आप टारगेट बनाएं कि टेन डेज़ में आप मिनिमम फोर से फाइव क्वेश्चंस लिखेंगे। टेन डेज़ टोटल कितने फिफ्टी क्वेश्चंस आप जब हाथ से लिख लेंगे ना तो आपको अपने आप ही लिखने पे कॉन्फिडेंस आएगा, ताकि जब आप एग्जाम में जाएंगे ना तो आपके हाँ ईजिली आपको आइडिया होगा पहले प्रोविजन लिखना है, फिर एनालिसिस ऑफ प्रोविजन एंड जो भी आपको केस दे रखा है उसका बताना है, फिर आपको कंक्लूजन देना है। तो जो चीज़ें होगी ना वो आप इजीली एग्जाम में हैंडल कर लोगे। तो जब आप लो का रिवीजन कर रहे हो ना तो आप टारगेट बनाओ, कोई भी क्वेश्चन हो फाइव क्वेश्चंस आपको डेली हाथ से लिखने हैं। थोड़ी सी मेहनत लगेगी फ्रेंड्स, लेकिन आपको ये करना है। भले आप खुद से नहीं लिख पा रहे हैं ना स्टार्टिंग में, तो जो क्वेश्चन दे रखा है उसको पहले समझें, रीड करें और फिर देखा देखें, नहीं जो आपके कंपाइलर में लिख रखा है क्वेश्चन आंसर के एक कॉपी में लिखें। आप खुद से लिखेंगे भी ना तो भी आपकी स्पीड इंक्रीज होगी, एग्जाम में आप इजीली क्वेश्चन हैंडल कर पाएंगे। लास्ट है R T P M T P आपको सबके ही सॉल्व करने हैं। यहाँ पर भी आपको क्वेश्चन मार्क करने हैं जो आप बाद में वापस देखना जरूरी है। अब आप S F M, S F M में ट्वेल्व डेज हमने एलोकेट किए। देखो ये जो आ, मैंने डेज़ एलोकेट किए ना, मेरा टारगेट क्या है, 44 डेज़ में मेरा फर्स्ट रिवीजन कंप्लीट हो जाए। आपको अगर कोई सब्जेक्ट टफ लगता है तो आप इसमें उस, उस सब्जेक्ट में डेज़ ज़्यादा दे सकते हैं और जो सब्जेक्ट आपको ईजी लगता है उसमें आप कम डेज़ दे सकते हैं। जैसे मेरे लिए लो ईजी था तो मैं क्या करती थी, लो में कम डेज़ देती थी और ऑडिट मेरे लिए टफ था तो मैं ऑडिट में ज़्यादा दिन देती थी। उसके बाद आपको क्या करना है, एस एफ एम में आप जैसे जैसे क्वेश्चंस करते जाएंगे ना, आपको सारे फॉर्मूलाज की एक समरी बनानी है। जी हाँ, थोड़ी सी मेहनत लगेगी लेकिन ये समरी आपको बनानी है, क्योंकि ये समरी आपको लास्ट डे में फटाफट से सारे फॉर्मूले दो बार रिवाइज करने में हेल्प करेगी। ठीक है, फिर आपको क्या करना है, देखो आपके जो भी टीचर का आपने, अ, मटेरियल लिया है ना, वो आप बाद में सोल्व करें, क्योंकि आपने एक बार तो उसे सोल्व कर रखा है। आप क्या करें, सबसे पहले आईसीए के स्टडी मटेरियल में, जैसे अभी एक चैप्टर का पूरा मैंने कॉन्सेप्ट वगैरह पढ़ लिए, स्टडी कर लिए, अब आप क्या करेंगे, उस, अम, चैप्टर के आईसीआई के स्टडी मटेरियल में जितने भी क्वेश्चन है वो कर लें। फिर आप क्या करें, अपने टीचर के मटेरियल पे जाएं, ताकि क्या होगा ना, आपके क्वेश्चन का रिपीटेशन नहीं होगा, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा। फिर जितना आपका पूरा कोर्स हो जाता है ना, देखो 12 डेज़ में स्ट्रेटेजी आपकी क्या होनी चाहिए, ten plus two days. Ten plus two days means क्या, आपको 10 डेज़ में पूरा कोर्स कवर करना है और लास्ट के जो 2 डेज़ बचेंगे ना, उसमें आपको आरटीपी करनी है, एमटीपी करनी है, पास्ट ईयर के पेपर्स करने हैं। देखो एसएफएम में तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एबीसी एनालिसिस आपको करना ही है। अब लास्ट सब्जेक्ट आता है आपका ऑडिट। ऑडिट में देखो ये, हाँ, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की वही प्रॉब्लम आती है कि मैडम थ्योरी तो हम बहुत अच्छे से समझ लेते हैं लेकिन क्वेश्चन आंसर्स हमसे नहीं हो पाते। तो मेरे साथ तो यही प्रॉब्लम हुई थी। तो मैंने पंकज गर्ग सर का जो कंपाइलर था क्वेश्चन आंसर का वो फॉलो किया था, वो 3 बार अच्छे से मैंने कंपाइलर किया था, उसमें मैंने एबीसी एनालिसिस कर लिया था और जो छोटे-छोटे टॉपिक्स थे उस पर मैंने समरी नोट्स बना लिए थे, क्योंकि लास्ट एक टाइम में क्या होता है ना, आप ऑडिट 100% कवर नहीं कर पाते। तो इसके लिए आप क्या करो ना, जो छोटे-छोटे टॉपिक है ना, लाइक पीएसयू हो गया, ला, लास्ट के जो छोटे छोटे टॉपिक है, फॉरेंसिक ऑडिट हो गया, इसके ऊपर क्वेश्चंस आ जाते हैं और आप अटेंड नहीं कर पाते। तो ये सारे छोटे छोटे टॉपिक्स है ना, उसमें आपको फर्स्ट रिवीजन में ही समरी नोट्स बनाने कंपलसरी है। और आपके समरी नोट्स कितने कैसे होने चाहिए, मैक्सिमम 1 से 1.5 पेज में। जी हाँ, आपके लास्ट के छोटे छोटे टॉपिक हैं उनके समरी नोट्स मैक्सिमम 1.5 या 2 पेज में आप कवर करें, ताकि एग्जाम टाइम पे वो छोटे छोटे टॉपिक हो जाएंगे ना जल्दी से, तो आपको, अ, कॉन्फिडेंस आएगा और जल्दी से आपका रिविजन हो जाएगा। देखो ये 12 days, 10 days, 12 days and 10 days, इसका मैंने कॉम्बो बनाया है।
आपको अगर इसमें लगता है कि नहीं यार मुझे इस डेज़ में इस सब्जेक्ट में ज़्यादा दिन चाहिए तो आप आगे पीछे जाके एडजस्ट कर सकते हैं। अब आपके ऊपर है कि आप एफ आर को सिंगल सब्जेक्ट में तैयार करें 12 डेज़ में या फिर एफ आर प्लस लो ले लें। मैं एडवाइस करूँगी आप दो सब्जेक्ट साथ में लेके चलें, इससे क्या जो बोरियत होती है ना वो नहीं होगी। तो आप एफ आर प्लस लो ले लें। इसमें आप क्या कर सकते हैं ना, देखो एक दिन मॉर्निंग में एफ आर पढ़ोगे, दूसरे दिन मॉर्निंग में लो पढ़ोगे। इससे क्या होता है, कितने स्टूडेंट्स क्या करते हैं ना कि यार एक सब्जेक्ट ही सुबह में टाइमिंग में रखते हैं और दूसरा सब्जेक्ट नाइट की टाइमिंग में रखते हैं या दिन की टाइमिंग में रखते हैं। तो जो फर्स्ट जो मॉर्निंग में रखते हैं वो सब्जेक्ट तो बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाता है, लेकिन जो हम डे में रखते हैं या नाइट में रखते हैं वो सब्जेक्ट अच्छे से प्रिपेयर नहीं हो पाता। तो आपका टारगेट क्या, अगर देखो आप दोनों सब्जेक्ट साथ में करना चाहते हैं तो ट्वेल्व प्लस टेन डेज एंड 22 डेज में आपका एफ आर और लो हो जाना चाहिए। उसमें आप ऐसा करना कंपलसरी है कि पहले एक दिन मॉर्निंग में एफ आर लेंगे तो दूसरे दिन मॉर्निंग में आप क्या लेंगे, लो लेंगे। और फर्स्ट रिवीजन का मैंने बहुत ही डिटेल में प्लान बताया है ताकि आप इजीली अभी इसको अडॉप्ट करें और फर्स्ट रिवीजन कंप्लीट करें। जैसे ही आपका फर्स्ट रिवीजन कंप्लीट होगा, मैं सेकंड और थर्ड रिवीजन का भी डिटेल प्लान जो मैंने आपके बनाया है वो आपके साथ शेयर कर दूंगी ताकि आप उस समय उसको अडॉप्ट कर सके। अभी मैं आपको डिस्क्लोज नहीं करूंगी क्योंकि अभी आपका फोकस फर्स्ट रिवीजन में होना चाहिए। जब आपका ये 44 डेज में फर्स्ट रिवीजन हो जाता है तो हम सेकंड रिवीजन पे आएंगे। अभी हमने वहाँ पर सिर्फ आपके डेज एलोकेट किए ताकि आपको ये आइडिया रहे कि आपको कितने दिन में क्या कंप्लीट करना है। देखो सेकंड रिवीजन में हमें क्या करना है, एफ आर सेवन डेज में कंप्लीट करनी है। अब सेकंड रिवीजन में हम क्या करेंगे, देखो सेकंड रिवीजन में हम थ्योरी नहीं करेंगे, हम सबके क्वेश्चंस आंसर करेंगे। जी हाँ, ये हमारे सेकंड रिवीजन का फोकस किस पर है, देखो थ्योरी वगैरह सब आपने यहाँ पे पढ़ लिया। अब आप यहाँ पे क्या करोगे, आप डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर पे आओगे। एफ आर में भी हम सारे क्वेश्चंस इसमें सोल्व करेंगे क्योंकि हमारी क्या प्रॉब्लम आती है ना, यहाँ पे आप थ्योरी करने के चक्कर में क्वेश्चन फर्स्ट रिवीजन में क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस नहीं दे पाते। तो हमारे सेकंड रिवीजन का टारगेट ये है जितने क्वेश्चन है ना हम सब कर डालेंगे ताकि एग्जाम में जब क्वेश्चन आएंगे ना आप ईजिली हैंडल कर लेंगे। तो सेवन डेज में हम सारे क्वेश्चंस करेंगे, फाइव डेज में लो का हम क्वेश्चन और आंसर का कंपाइलर मिलाएंगे, जो चैप्टर के थ्योरी है वो रीड नहीं करेंगे। एस एफ एम में भी जितने भी चैप्टर में क्वेश्चन है हमने ए और बी मार्क किए। देखो यहाँ पे ऊपर से मैंने ए बी सी एनालिसिस कराया। सेकंड रिवीजन में हम क्या करेंगे, जितने भी हमने ए और बी एनालिसिस किया है ना ए बी सी का, उसमें ए और बी कैटेगरी के क्वेश्चंस करेंगे। तो हमारे सेकंड रिवीजन कितने टाइम में कंप्लीट हो जाएगा, 25 डेज में। हमारे थर्ड रिवीजन में क्या होगा, थर्ड रिवीजन में हम प्रॉपरली सबकी थ्योरी रीड करेंगे। जी हाँ, जैसे कि एफ आर में है ना कोई चैप्टर है, कंसोलिडेशन है, आपका एमालगमेशन है, इस सब की जो आपको टीचर्स नोट्स लिखाते हैं ना, वो 1.5 डेज़ में रिवीजन करेंगे। ये हम 1.5 डेज़ का क्यों रख रहे हैं, क्योंकि एग्जाम के पहले भी आपको 1.5 डेज़ ही मिलते हैं, तो आपको आइडिया हो जाएगा आपको कितने टाइम में क्या चीज़ कंप्लीट करनी है, ताकि आप एग्जाम टाइम पे इजीली इसको कवर कर सके। देखो तीन रिवीजन हो रहे हैं। फर्स्ट रिवीजन में हमने क्वेश्चन आंसर प्लस थ्योरी दोनों की, इसमें हम सिर्फ क्वेश्चन और आंसर के कंपाइलर सोल्व करेंगे, इससे आपका सेकंड रिवीजन हो जाएगा। फिर थर्ड रिवीजन में आप क्या करेंगे, आप क्वेश्चन और आंसर में वो वो पॉइंट्स देखेंगे जो आपने ए क्वेश्चंस देखेंगे मेन तो, जिसमें ए में भी वही देखेंगे जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही। आपका टारगेट तो क्या होगा, आपका टारगेट होगा ओनली थ्योरी रीड करना। तो इस तरीके से हमारा थ्री रिविजन हो जाएंगे टोटल 44 प्लस 25 डेज प्लस 8 डेज, यानी टोटल 77 डेज में होंगे। मैंने तीन दिन के ग्रेस डे रखे हैं। अगर कोई टारगेट आपका पूरा नहीं हो पाता या फिर कोई ऐसे सरकमस्टेंस आ जाती है कि आपको छुट्टी लेनी पड़ती है, अपने स्टडी शेड्यूल से ब्रेक लेना पड़ता है, तो आप ले सकते हैं। या फिर जिनके पास 77 डेज में जिनका कंप्लीट कोर्स हो सक हो गया है, वो क्या करेंगे ना, वो देखो तीन एक सब्जेक्ट तो किसी का भी, मतलब चारों सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट तो ऐसा आता है नहीं दीदी इसको तो मैं सिक्सटी प्लस ऐसे ही लूँगा, तीन सब्जेक्ट वीक रहते हैं। तो आप क्या करोगे, जो वीक सब्जेक्ट है ना, एक एक दिन में उनका रिवीजन कंप्लीट करोगे। मान लो फर्स्ट रिवीजन हो गया, अब आपके पास एक दिन का ब्रेक है, या तो आप स्टडी से ब्रेक ले लो या फिर उस सब्जेक्ट का रिवीजन कर लो, वो टॉपिक कर लो जो आपको वीक लगता है। फिर सेकंड रिवीजन हो जाएगा, फिर से एक दिन का ब्रेक लो, आपको ब्रेक लेना है तो ब्रेक लो, अदरवाइज आप किसी दूसरे सब्जेक्ट का, लाइक मेरे को ऑडिट वीक लगता था तो मैं ऑडिट का रिवीजन कर लूँगी, किसी टीचर के रिवीजन लेक्चर देख लूँगी। फिर थर्ड रिवीजन, थर्ड रिवीजन के बाद मैं कहूँगी फिर आप एफ आर फॉलो कर लो। और अब आपको कैसे सब्जेक्ट कंप्लीट करने हैं, देखो फर्स्ट रिवीजन में तो आप कोई भी है ना सब्जेक्ट फॉलो करो, आपको जो लो अच्छा लगता है तो पहले लो ले लो, एफ आर अच्छा लगता है तो एफ आर ले लो, कोई भी ले लो। सेकंड रिवीजन में भी मैं कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन थर्ड रिवीजन में मैं कहूँगी कि आप लास्ट में एफ आर रखें ताकि आपको एग्जाम डे में हेल्प हो। आई होप आपको ये Revision Plan अच्छा लगा होगा। आ, ये Revision Plan स्टूडेंट की रिक्वेस्ट पे बनाया गया था। अगर आपको और कोई CA Final second group का Revision Plan चाहिए या फिर एफ आर का 12 डेज़ का डिटेल Revision Plan चाहिए, लो का 10 डेज़ का डिटेल Revision Plan चाहिए कि इस दिन मुझे ये टॉपिक कंप्लीट करना है, उस दिन मुझे ये टॉपिक कंप्लीट करना है, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। और ये रिवीजन आपको प्लान कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। उस Revision Plan को और अच्छा बनाने के लिए मैं क्या कर सकती हूँ ताकि स्टूडेंट्स को हेल्प हो, तो आप वो भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। Thank you so much.